बीते साल की अंतिम रात छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में मानवता को शर्मसार कर देने वाली एक घटना घटी। राजधानी से लगे मुजगहन थाना क्षेत्र में आने वाले गाँव धुसेरा के देवार भाटा में एक पुत्र ने अपनी माँ की डंडे से पीट पीट कर बेरहमी से हत्या कर दी। इतना ही नहीं, हत्या के बाद से सुबह तक लाश यूँ ही पड़ी रही। उस लाश को देखने वाला कोई भी नहीं था। स्थानीय पुलिस मौके पर तो पहुँची, लेकिन मौके पर पहुंचकर एम्बुलेंस की व्यवस्था में जुट गई। लेकिन प्रशासनिक लचरता की बानगी यहाँ भी देखने को मिली। वो ये कि इस लाश को घटना स्थल से पोस्टमार्टम के लिए ले जाने एम्बुलेंस तक नहीं आ पाई। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर से लगे मुजगहन थाना में धुसेरा गाँव के देवार भाटा की घटना ने सभी लोगों को एक बार फिर शर्मसार कर दिया। 31 दिसंबर 2017 की सर्द रात, जहाँ एक तरफ सारी दुनिया नए साल के जश्न में डूबी हुई थी, वहीं दूसरी तरफ धुसेरा गाँव के एक घर में मां बेटे के बीच तीखा विवाद हो रहा था। दरअसल झम्मन नाम का यह व्यक्ति हमेशा नशे में चूर रहता था। कुछ दिन पहले ही झम्मन का गाँव के कुछ लोगों से विवाद भी हुआ था। झम्मन अपनी पत्नी से भी मारपीट करता था। झम्मन के इस रवैये से सभी त्रस्त थे और कई बार उसकी शिकायत पुलिस में भी कर चुके थे। 31 दिसंबर की रात हर रोज की तरह झम्मन नशे में धुत अपने घर आया और किसी बात को लेकर अपनी मां से झगड़ा करने लगा। झगड़ा इतना बढ़ गया कि नशे में धुत झम्मन ने अपनी मां के सिर पर डंडे से ताबड़तोड़ वार करना शुरू कर दिया, जिससे उसकी मां की मौके पर ही मौत हो गई। घटना की सूचना पुलिस को अगली सुबह मिली। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस पहुंचकर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। यही नहीं, घटना के बाद मृतका की लाश को ले जाने एम्बुलेंस तक नहीं आ पाई। मिली जानकारी के अनुसार पुलिस ने एम्बुलेंस बुलाने स्थानीय लोगों से भी निवेदन तक किया, जिसके बाद जैसे तैसे मालवाहक वाहन की व्यवस्था की गई, जिसमें लाश ढोकर ले जाया गया। तब जाकर डेड बॉडी का पोस्टमार्टम हो सका।
रात में सूचना मिली कि ये देवार भाठा जो जगह है धुसेरा ग्राम पंचायत में आता है, वहाँ पर एक मृतका की लाश पड़ी हुई है। मौके पर स्पॉट पहुँचा था, स्पॉट पे जो है जो अपने लोग पहुँचे थे तो बताया कि मतलब जो है आ, उसी का जो पुत्र है झम्मन पाल करके, उसने जो है मृतका की हत्या जो है किया है। कारण जब पता किया तो पता चला चार पाँच दिन पहले जो है उसने आ, कुछ अपने गांव के ही लोगों के साथ मारपीट किया था और उस पर से मुकदमा कायम हुआ दो सौ चौरानवे तीन सौ छः वगैरह। और बाद में वो जब पकड़ने गया तो घर से भाग गया था। इसी बीच में फिर अपनी पत्नी को वो मारपीट करने लगा। शायद उसको अपनी पत्नी के करेक्टर पे डाउट था, जैसा भी था। और वो जो है उससे इतना ज़्यादा होने लगी कि वो घर छोड़ के चली गई दो दिन पहले। बाद में ये फिर घर आया, घर में फिर उत्पात करने लगा और अपनी माँ को जो है बोलने लगा कि ये जो छोटी बच्चियाँ जो छोड़ के गई हैं उनको तुम ठीक से खाना नहीं देती हो, ये नहीं करती, इस टाइप से छोटी छोटी बात को लेके लड़ा लड़ाई झगड़ा करने लगा। और जैसे भी मतलब नशा भी करता था, ये सुनने में आया है। ऐसी पोजीशन में उसने जो है फिर माँ के साथ झगड़ा करता रहा और दोनों बच्चियाँ डर के कारण जो है अपने जो है उनकी लड़की के यहाँ चली गई, अपने मामा के यहाँ चली गई। तो रात में फिर झगड़ा करता रहा बताते हैं, और उसको इतना मारा कि दोनों उसके पैर तोड़ दिए, सिर में इतना मारा कि वो ऑन स्पॉट घर के सामने ख़त्म हो गई। आने पोस्टमार्टम के लिए तो एम्बुलेंस वगैरह जनरली अवेलेबल हो जाता है, ठीक है। अदरवाइज़ जो है उसको अपन ऐसी कंडीशन में कोई भी गाड़ी व्यवस्था जो जो भी है गांव में ट्रैक्टर हो जाए, कोई भी हो जाए, क्योंकि गांव थोड़ा दूर है अपने मुजगहन थाने से जो है, तो वहाँ से लेके आने में जो भी सुविधा सुविधा मिलती है हम लोग जो है उसको पोस्टमार्टम के लिए भेज देते हैं।
क्या सुविधा मिली?
उसमें जो भी छोटी वाहन वगैरह जो भी मिल जाते हैं, चार सौ सात वगैरह, उसी से उसको भिजवा देते हैं। आरोपी पकड़ा गया है जी, तत्काल हम लोग मौके पर मैं पहुंच गया था, फिर आरोपी मिल गया था, आरोपी पकड़ लिया गया है।
वो घड़ी उड़ी भी नहीं देखे मैं लाइट वाइट बुता खुसरे रहे ते मैं बाहिर निकलेच नहीं।
अच्छा, वो ऐसे आवाज उवाज मारपीट के आत रहिस होही का?
आवाज वाज आत रहिस हे और का होइस कैसे करिस का मारिस ते पता नहीं भैया मैं नहीं जाना।
वो झम्मन हा कुछ शराब उराब ऐसे के सेवन करत रहिस का? पियैया खवैया रहिस का?
पियत उयत रहिस होही हव तभे तो उतना हे कर दे हे।
कुछ दिन पहले अपन पत्नी घला मारे पीटे रहिस, ऐसे कुछ बतात रहिस आदमी मन।
मारे रहिस उहू ला मैं नहीं रहे मैं काम में गे रहे उसने दिन मान होय रहिस होही वो मन ह मियाँ बीबी ओतेक ला अब नहीं जानो मैं।
ओखर कै झन लइ- लोग लइका हवे वैसे?
तीन झन है।
तीन झन नोनिये नोनी।
नोनीच नोनी है।
अच्छा। राइन बाई आऊ ऐसे का करत रहिस अपन जीवन यापन बर?
ये मजदूरी काम जात रहिस।
तैं ओखर का लागत वैसे?
मैं ओकर बहू हूँ।
अच्छा, बहू हस। तू मन अलग हो गए हव।
हमू मन अलग हो गए वो अलग उहू अलग रहिस। उहू खाए कमात रहिस हमू मन एत खात कमात।
कैसे आदत के रहिस वैसे वो तोर सास ह?
बने रहिस हो तो।
मुजगहन थाना क्षेत्र अंतर्गत आज एक ऐसा शर्मनाक हादसा हुआ जहां एक पुत्र ने अपनी मां की हत्या कर दी है। जी हां, आपको बता दें जिस तरह जो नए वर्ष की जो शुभकामनाएं हैं उससे सब लोग डूबे हुए हैं। यहां मुजगहन थाना क्षेत्र में धुसे-, धुसेरा गांव में एक अपने पुत्र, जो पुत्र है वो मां की हत्या कर, अ, कहीं ना कहीं ये जो संदेह है, जो मामला है, ये नशाखोरी का भी दिखता दिखाई दे रहा है। जी आपको बता दें कि जो नशाखोरी है उसमें झम्मन पाल जो है वो नशा में चूर रहता था हर हमेशा, और जिसकी वजह से वो एक दिन ऐसा हुआ कि अपनी मां की निर्ममता से हत्या कर दी। कैमरा पर्सन नरेंद्र मार्कंडे के साथ Akhilesh Tiwari, Glibs dot in, Raipur, Chhattisgarh.
For more information, log on to www.glibs.in.